आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेड्मी नोट 5 Pro के लिए एक ने रोम के बारे में जिसका नाम है इसके अंदर आपको काफी सारे कस्टमाइजेसन के फीचर मिली लाते हैं काफी स्टेपल रुम है और सारी जो है भी ठीक तरीके से काम करें हैं तो यह वीडियो उसी को पर है मैं बताऊंगा क्या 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 विद्ल्र पेखने को मिलते हैं कैसे आप इसको फॉली तो अज इसके अंदर हमने Evolution X Roam इसको इंस्टॉल कर रखा है क्यों टॉपल्स आपको कुछ इस तरीगे के देखने को मिलते हैं आप इसके अंदर जो इसके आइकन्स चेंज कर सकते हैं विजेट्स एड़ कर सकते हैं काफी सारे कस्टमाज़ेशन आप कर सकते हैं मत उन सब करने से पहले सबसे चलते हैं हम इसके अब आउट फोन पेज के ओपर तो यह दिखें जैसे कि साफ साफ मेंशन लिखा है कि Evolution X Roam है यह Android 9 के ओपर बेस्ट है Security Patch आपको इसके अंदर 5th April 2019 का मिलता है और Kernel आपको इसके अनदर 2 plus का मिलता है तो कुछ फर्स लुक जो है आपको इस तरीका मिलता है आप फोली कस्टमाइज कर सेते हैं जैसे कि हम ने कस्टमाइज कर रखा आप इस पर टैप करेंगे आप काफी सारे options देखने को मिलते हैं जिससे आप completely अपने फोन का लुक चेंज कर सकते हैं तो भी आप उसके अंदर दे सकते हैं डेस्क्टॉप में और भी option मिल जाते हैं जैसे grid size हो गया overlap placement आइकन साइज कम ज्यादा कर सकते हैं अगर आपको लगता है आपके जो होम स्कीन आइकन काफी पड़े हैं आप उनको छोटा करना चाहते हैं यह उस तरीक से आप यहां पर हाइट को यानिकि आइकन साइज को कम कर चाहिए और बी काफी सारी फीचर्स आपको बिल जाते हैं जैसे hide status bar आपको देख पा रहा होंगे हमारे home screen के ओपर आपको status bar नहीं देखने को मिल रहा है जो आपको एक अलग सा ही लोग देता है आपके फोन के अंदर यह सब चीजे तो आपको शाधा साथ-साथ मिल जाते ह उसी तरीके से अप्क स्मूं के एक अप्षों की जो टेख पार Natalie आपकर के इस तरीकी से अब कि यूशों कोुल अब्लीवां यूर्ध ए डेवलपर से अंदर उसको है उन्हों ने इसको को इंप्लिवेंट किया एंदर स्कॉ우 चेक कर लेते हैं हम चलके सेटिंग के पैनल कुछ इस तरीका आपको दिखता है आप इसको लाइट मोड या डार्क मोड के अंदर यूज कर सेटे हैं पर उससे पहले में आपको क्योंग तो तो बैग्गरांड है हमारे वाल पेपर बेस्ट है आप इनके एसेंस कलर को चेंज क चाहिए आप मेनू पर जाके सारी चीज़ देशने को मिल जाते हैं तो अब चलता है वापिस सेटिंग के उपर तो सेटिंग का लोग जो यह ने आपको दिखाया था डार्क मोड पर इसके जो मुस्ली फीचर से वह भी आपको इन दिखाने वाला आप बैटरी के अंदर जा सुझ खूल कर रहा है कि मुझे से नहीं होल काम नहीं कर रहा है कि जिएक सर्थिंग का शी तरीक में खी दिखार डिस्पले में दिस्पले नदर आपको कौन कौन से औप्शन उप्शन है यह भी कि अन्यक्र यह एम शेंव तो देखा थे पार हैं और टरीट स्कीन फॉंट स से यूज करें हैं हम लाइट ये डार्क मोड मिलता है मैं डार्क मूड यूज कर रहा हूं यह सारी चीज है आपको इसके अदर देहरें हुए साथ ही साथ कुछ अब यह सब्सक्राइब करने निचे अब पसंद नहीं है किसा थोड़ा और नीचे तो स्टोरिज को देखता है स्केटी निचे अब स्क्रीज लोकेशन जाएंगे तो सिक्योटी एंड लोकेशन में आप देख पार रहे होंगी हम पैटन फिंगर पिंगर्प्रिंट यूज कर प्रस्ट फेस वाइस मैच प्रस्ट डिवाइस अब इसके अंदर ऑप्शिंस देखने को मिल जाते हैं तो यह सारी चीज आपको सीक्योटी के अंदर देखने को मिलती है बाकि आपको पता है अकाउंट्स एक्सेशिबिल्टी डिजिशल वेल बिंग का नॉलिग है ही इसके मेन हाइलेटेट फीचर की तरफ के जो आपको इसके अंदर मिलते हैं एक्स कीप इवॉल्विंग के अंदर इसके अंदर काफी सारी फीचर मिल जाएंगे जैसे स्टेटिस बार क्योग सेटिंग्स थीम्स लॉक स्क्रीन वोल्यूम कीस नविगेशन जेस्टिर्स सबने आपको सेंटर में ग्लोक नहीं जाहिए तो आफ इसको LU वी कर सितलि आप आपको कौन स ऐाइटमस आ रहे हैं अ awareness ऑना होना तो यह सारे options आपको स्टेटेस बार के अंदर देखने को मिल जाते हैं जिनको आप इसली आप से इने मेल कर सकते हैं as per your choice क्योग सेटिंग्स में जाते हैं तो क्योग स्टाइल जो है इनका पूरा चेंज कर सकते हैं आपको जो चाहिए जैसे हम डिफॉल्ट यूज कर रहे हैं आपको देखने को मिल जाते हैं आपको ब्लूटूस बैटरी स्टेटेस साहिए वाइब टाच यह सारी से मिल जाते हैं साथा बैटने स्लेडर क्या पोजिशन चेंज कर सेते हैं यह option आप यहां पर देख सकते हैं कुछ और चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूं इसके अं सब्सक्राइब कर सकते हैं और लकसलों ऐसे कर देखने पून पिक अलग सा लोक देखने को आप इस तरीके से आप शेया चयां सिर्कवर आप ये स्कानर कर देखा चैनर होगा से आप क्या सकते हैं आप मिल जाते हैं YOU काफी सरे अर्धिछ उन्ड्रि निच्ठ की करेते हैं श्कानर को इसके साका हो जो कि ऐसे अधे-ड होग सिर्थे को मिलती है आप देख पा रहे होगे जो एंडूड के इंदर जो थी यह गूगल एंट्रीज की थी तो वह आपको इसके अंदर भी देखने को मिल जाती है यह अच्छा फीचर जो है इसके अंदर एड किया गया है और काफी सारी आप्शन मिल जाते हैं जिसे क्लॉक फॉंट सब्सक्राइब करता है जो आपको स्क्रीन शॉट करने में हेल्प करता है यह दिखें इस तरीक से आपको नेविगेशन जेशर इस जगंदे में अपको फिल देखने को मिल जाते हैं अगर आपको डिस्ते उस नह相信 यह यह पाई तो अपने यह देख सकते हैं तौ यहां से नयौने बार्स कर देंदे उस तरीके से आपको जो रिसेट स्टाइल है उसको आप यहां से इसली चेंज कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो बहुत में रिकमेंट करूंगा आप एंडूर पाई के यूज़ करते हैं किसी भी रों के अंदर पावर मैनू को मॉडिफाई कर सकते हैं कौन-कौन से आपक सब्सक्राइब कर सकते हैं और काफी सारे और भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं जैसे कि एरप्रेंट मोट सेटिंग्स लॉक्टाउं टेस्ट एमर्जंसी बगएरा इन सब को आप यहां से इनेबल डिसेबल करना चाहें उससाब से कर सकते हैं यह दिखिए हमारे दो कर से चाहिए यह सारे ऑप्शिन सापको मिल जाते हैं जैनरल टीक में भी आपको ट्विक्स मिल जाते हैं जैसे विक अब ब्लॉकर और कुछ और चीजें जैसे टाइम इन डे स्टेट सेटिंग्स पीडिया यह सारी चीजें ऑं-screen shot रिकॉर्ड का भी शॉटकट आवे यह से क्रिएट कर सकते हैं तो यह तो होगे इसके फीचर्स के बारे में बात भी अच्छे फीचर्स जिससे अफुली अपने फोन को कस्टमाइज कर देंगे आपको मिलता है उसके अंदर आपको ए आई मोड मिल जाता है फोटो इंदर प वीडियो के अंदर सबसे ची बात क्या है कि आपको इसके अंदर 4K के रिकॉर्डिंग मिल जाती है जो मैं आपको दिखा देता हूं यह देखिए वीडियो क्यूलिटी आप 4K एंद 1080P के पर इसके अंदर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं सेकंड चीज की इसके अंदर गूगल केमरा आपके फोन के लिए बेस्ट है तो उसका एक और वीडियो बना चुका हूं डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा अब बात करते हैं बैंचमार्क स्कोर क् सब्सक्राइब करते हैं तो मैं आपको पबजी भी एक बार इसके अंदर लॉंच करके दिखा देता हूं फिर उसके बाद हम बात करेंगे इसको कैसे सेट अप करना है तो यह दिकिए में पबजी लॉंच कर दिया है आपके सामने इस तैंप स्कीम के उपर आपके पबजी सब्सक्राइब करते हैं हम पबजी ग्राफिक पेज पर जाते हैं और आप बेग पारें आप इसके अंदर एच्टी मोड और फ्रेम बेड को हाई पर रखके इसके अंदर नहीं जा सकते हैं तो अच्छी बात है पब्जी गेम लवर्स के लिए कि आप इस रोम के अंदर है इस रोम की फाइल जिसके अंदर जी एप सब्सक्राइब को डाउनलोड करें और उसको टीवर्प कस्टम रिकवरी के तुरू इंस्टॉल कर ले रहा है मैं दिखा देता हूं आपको कौन सी फाइल है तो यह वो फाइल है एवलूशन एक्स की जो 1.01 जीवी के आसपास है ज इसके लिए आपको वॉल्यूम अप और पावर के बटन को फोल्ड रखना है और थोड़ी दिर में आपका फोन जो है कस्टम रिकावरी पर बूट कर जाएगा यह दिखिए हमारा फोन जे पिच प्लेक रिकावरी पर आगया है तो इससे पहले वाइप पर जाएंगे इसको फ्लेश होने का उसके बाद रिबूट सिस्टम करेंगे रोम को सेट अप करेंगे और इस रोम के सभी फीचर्स जो है आप अपने फोन के नदर इंज्जोए कर पाएंगे बैक अप जरूर ले लिए कीजिए जब भी आप किसी रोम को फ्लेश करते हैं कई बार क्या हो आपका फोन जो हो जाता है या फिर आपको फास्ट वूट रोम को इस तो इस दिया मैं मैं कमेंट करता हूं कि बैक अप जरूर ले लिजिए अपने फोन का तो यह देखिए फाइनली जो है रोम फ्लेश हो गया है वाइप कर देंगे एक बार और उसके बात और री बूट स आपको आज का वीडियो और यह रोम पसंद आया हुगा और ऐसे वीडियो अपडेट्स के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और लाइक कमेंट शेकरना मत भूलें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाबाए